जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका S I T I technical class में। आज की क्लास का जो टॉपिक होने वाला है वो है डाइवर्सिटी एंड इंक्लू इंक्लूजन्स। ठीक है, तो टॉपिक क्या है? डाइवर्सिटी एंड इंक्लूजन्स। तो इस टॉपिक के सारे क्वेश्चंस को आज देखने वाले हैं। ठीक है, तो बिना टाइम को वेस्ट किए हुए आते हैं क्वेश्चंस की तरफ। पहला क्वेश्चंस क्या लिखा हुआ है? Physical body and the sexual organs that we are born with refer to person. यानी कि भौतिक शरीर और यौन अंग जिनके साथ हम पैदा होते हैं व्यक्ति के को संदर्भित करता है, किसको प्रस्तुत करता है? सेक्स को दर्शाता है। किसको दर्शाता है? सेक्स को। ठीक है, मेल और फीमेल। ठीक ना, तो किसको दर्शाता है? सेक्स को। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। राइट ऑप्शन क्या होगा? Option number B is the right option. ठीक है, क्या हो जाएगा? बी करेक्ट हो जाएगा, सेक्स को दर्शाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Dash is a belief idea which may not true. जो क्या है? शायद सच नहीं है, सच नहीं है। यानी कि बिलीफ मीन्स विश्वास और आइडिया मीन्स क्या होता है? विचार। विच जो मे नॉट बी ट्रू, जो शायद सच नहीं है। तो ऐसा क्या है? सेक्स, जेंडर, स्टेरियोटाइप या फेमिनाइन। तो क्या हो जाएगा? स्टेरियोटाइप्स। ठीक है, सेक्स, जेंडर और फेमिनाइंस ये क्या है? सच है। ठीक ना, लेकिन जो क्या कह रहा है? शायद सच नहीं है, तो क्या है वो? स्टेरियोटाइप। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। Option number C is the right option, stereotype. Next question, boys are often discouraged from expressing their. लड़के अपने किस चीज़ को व्यक्त करने से हतोत्साहित होते हैं, ठीक ना, यानी कि डिस्करेज होते हैं, उनको व्यक्त नहीं करना चाहते वो। तो किसको? इमोशंस को। किसको? इमोशंस को। ठीक ना, ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। लड़के अपने इमोशंस को व्यक्त करना नहीं चाहते हैं। ठीक ना, इमोशंस के मामले में कौन आगे होते हैं? तो गर्ल्स होती हैं। ठीक ना, लेडीज जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा इमोशनल होती हैं, और लड़कों को ऐसा कहा जाता है कि ये इमोशनल नहीं होते।
तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा कि ये लड़के जो है अपने इमोशंस को रोकते हैं, छुपाते हैं। ऑप्शन नंबर बी क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा। Next question, even though Rupa is highly efficient at her job, ठीक ना, जबकि जो रूपा है वो अपने जॉब में हाईली एफिशिएंट है, यानी अत्यधिक कुशल है। Her manager give most of the field और ट्रैवल रिलेटेड प्रोजेक्ट टू रमेश, लेकिन फिर भी उसका जो बॉस है वो क्या करता है, फील्ड और ट्रैवल से रिलेटेड जॉब को रमेश को दे देता है। This can be an example of, तो यह किस चीज़ का उदाहरण है? किसका उदाहरण है? स्टेरियोटाइप, ट्रस्ट, एंग्री, स्ट्रेस, किसका हो जाएगा? स्टेरियोटाइप का, ठीक ना, स्टेरियोटाइप का। ऑप्शन नंबर बी क्या, ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, स्टेरियोटाइप का, ठीक ना। करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Stereotype. Next question, Azim wants to learn dancing and challenge gender stereotype, it is completely. Azim जो है नृत्य सीखना चाहता है और लैंगिक रूढ़िवादिता को चुनौती देना चाहता है। यह पूरी तरीके से क्या है? पूरी तरीके से, अ, ठीक है, ठीक ना, पूरी तरीके से ठीक है, ओके है। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। D is the right option. आगे next question, dash can lead to division of people, community and families. Dash लोगों, समुदायों और परिवारों में विभाजन का कारण बन सकता है। तो पब्लिक हो गई, पीपुल्स हो गए, डिवीजन्स हो गया, कम्युनिटी हो गई और फैमिलीज हो गया, तो इनमें डिवीजन का कारण कौन बनता है? कौन बनता है? एंगर, ईगो, डिस्क्रिमिनेशंस या फिर जेंडर। तो कौन बनता है? डिस्क्रिमिनेशंस, ठीक ना। डिस्क्रिमिनेशंस की वजह से ही क्या आते हैं, लोगों में विभाजन हो जाते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, in India more under the age of five do not get enough nourishment. Bharat में पाँच वर्ष से कम आयु के डैश को पर्याप्त पोषण नहीं मिलता है। किसको पर्याप्त पोषण नहीं मिलता है? तो जो पाँच वर्ष से कम की गर्ल्स हैं, लड़कियां हैं, उनको पर्याप्त पोषण नहीं मिल पाता है, ठीक ना। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी करेक्ट हो जाएगा। जबकि जो बॉय होते हैं इनको भरपूर मात्रा में पोषण प्रदान किया जाता है। प्रायोरिटी किसको दी जाती है? बॉयज को, ठीक है। और गर्ल को प्रायोरिटी कम दी जाती है, इस वजह से इनको प्रॉपर तरीके से न्यूट्रिएंट्स नहीं प्रोवाइड किया जाता है, ठीक ना। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Girl. Next question, discriminations can make a person feel. Discriminations यानी कि जो भेदभाव है एक व्यक्ति को महसूस करा सकता है। क्या महसूस करा सकता है? डिवाइडेड, ठीक ना, अलग महसूस करवा सकता है सामने वाले से, ठीक ना। जो भेदभाव है ये क्या है? एक दूसरे से अलग व्यक्ति को महसूस करा सकता है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। और भेदभाव आज भी हमारे इंडिया में कहीं-कहीं देखने को मिलता है। तो एक दूसरे को क्या कर देता है? अलग महसूस करवा देता है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, Julie is treated differently due to her skin colour. Treated, treat करती है। जूली को उसकी त्वचा के रंग के कारण अलग-अलग तरह से लोग ट्रीट करते हैं। इट इज, यह है, किसका एग्जाम्पल है? डिस्क्रिमिनेशंस का। किसका है? डिस्क्रिमिनेशंस का, यानी कि भेदभाव का एक एग्जाम्पल हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए करेक्ट हो जाएगा। किसका है? डिस्क्रिमिनेशंस, यानी कि भेदभाव हो रहा है। किसके कारण? त्वचा के रंग के कारण। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, Aja says womens are better teacher than man. Aja ने कहा कि जो वुमेन्स हैं, महिलाएं हैं, वो पुरुष टीचर्स की अपेक्षा अच्छे होती हैं। तो सुनीता स्टॉप हर, सुनीता ने उसको क्या कर दिया? रोक दिया। एंड सैड, और बोली, that you can not से, तुम ऐसा नहीं कर सकती, समथिंग लाइक दैट, तुम ऐसा नहीं कर सकती। दिस इज बिकॉज, क्योंकि, इट इज, यह है, क्या है?
डिस्क्रिमिनेशंस, यह क्या है? भेदभाव है। ऐसा नहीं है कि महिलाएं ही टीचिंग में बेस्ट होती हैं, टीचर्स भी बेस्ट हो सकते हैं, ठीक ना। तो यदि आप केवल महिलाओं को ये कह रहे हो कि महिलाएं ही अच्छी होती हैं टीचर्स में, तो ये क्या हो जाएगा? भेदभाव की बात आ जाएगी, तो डिस्क्रिमिनेशंस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। Next question, equality means in the same situations peoples have the, यानी कि समानता का अर्थ है एक ही स्थिति में लोगों के पास क्या होगा? Same right, same status, same opportunity. तो समानता का अर्थ क्या हो गया? एक स्थिति में, एक ही सिचुएशंस में लोगों के पास समान क्या होगा? राइट्स होगा, सेम स्टेटस होगा और सेम अपॉर्चुनिटी होगी। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ दीज. क्या हो जाएगा? All of these. Correct option क्या हो जाएगा? D is the right option. Next question, irrespective of their gender identities all people must have the same rights, this is called, यानी कि उनकी लिंग पहचान के बावजूद सभी लोगों को समान अधिकार मिलने चाहिए, और यह किसका एग्जाम्पल हो जाएगा? जेंडर इक्वालिटी का, जेंडर स्टेरियोटाइप, जेंडर डिस्क्रिमिनेशंस या फिर जेंडर राइट्स। तो उनकी लिंग पहचान के बावजूद भी सभी लोगों को समान अधिकार मिलने चाहिए, लिंग के बावजूद यानी कि जेंडर के बावजूद, ठीक ना। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए करेक्ट हो जाएगा, जेंडर इक्वालिटी। किसके कारण? जेंडर इक्वालिटी के कारण। Next question, women and men are often not paid the same salary for the same job, this is known as, यानी कि अक्सर महिलाओं और पुरुषों को एक ही काम के लिए समान वेतन नहीं दिया जाता है, तो यह किसका एग्जाम्पल हो जाएगा? जेंडर गैप का, और सॉरी वेज गैप, ठीक ना। सैलरी का क्या है? अ, भेदभाव होगा, ठीक ना, वेज गैप के कारण। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। अक्सर महिलाओं और पुरुषों को एक ही काम के लिए समान वेतन नहीं दिया जाता है, इसे के रूप में जाना जाता है, किसके रूप में? वेतन गैप के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा, वेज गैप के रूप में जाना जाता है। Next question, Neena is born as differently abled. Neena का जन्म दिव्यांग के रूप में हुआ है। दिव्यांग मतलब क्या?
किसी तरीके से विकलांग है। उसके शिक्षकों को उसके साथ व्यवहार करना चाहिए। हर टीचर मस्ट ट्रीट हर, यानी कि उसके टीचर उसके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए, उसके टीचरों को उसके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए, इक्वली, जैसा कि वो सभी स्टूडेंट के साथ व्यवहार करते हैं वैसे उसको नीना के साथ व्यवहार करना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, इक्वली, ठीक ना, यानी कि समान रूप से क्या करना चाहिए, व्यवहार करना चाहिए, ट्रीट करना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। Next question, Anita and her partner are paid the same salary for the same job. This is a good example of gender equality. Anita और उसके साथी को समान कार्य के लिए समान वेतन दिया जाता है। यह एक उदाहरण है किस चीज़ का, जेंडर इक्वालिटी का। ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। Okay, next question, work place is a place where employees from different backgrounds are hired and the, they work in a safe and respectful environment. कार्यस्थल एक ऐसी जगह है जहां विभिन्न पृष्ठभूमि के कर्मचारियों को काम पर रखा जाता है और वे सुरक्षित और सम्मानजनक माहौल में काम करते हैं। दिस इज एन एग्जाम्पल यह यह एक उदाहरण है। किस चीज़ का उदाहरण है? डाइवर्सिटी का, थॉट का, इमोशंस का, आइडिया का, किसका हो जाएगा? डाइवर्सिटी का, यानी कि विविधता का एक उदाहरण है। डिफरेंट टाइप के लोग एक ही जगह पे क्या है, समान तरीके से ट्रीट करे जाते हैं। तो किसका उदाहरण हो जाएगा? डाइवर्सिटी का। ऑप्शन नंबर ए क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। Next question, people of different sex, gender, caste, class, culture, age, physical appearance, education, ability must feel. क्या कह रहा है? People of different sex, genders, Caste, class, culture, age, physical appearance, education, ability must feel, यानी कि विभिन्न लिंग हो गया, जाति, वर्ग, संस्कृति, उम्र, शारीरिक बनावट, शिक्षा, क्षमताओं के लोगों को महसूस करना चाहिए। यानी इन सबको क्या महसूस करना चाहिए? इक्वल महसूस करना चाहिए, यानी कि सेफ एंड रिस्पेक्टेड फील करना चाहिए। क्या करना चाहिए? सेफ एंड रिस्पेक्टेड, सुरक्षित और, अ, रिस्पेक्ट को महसूस करना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा। तो बी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। और सेफ एंड रिस्पेक्टेड, क्या फील करना चाहिए? Safe and respected, option number B correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा? नेक्स्ट क्वेश्चन, और डिवी a diverse, a diverse work place increase, यानी कि जो विविधता है, ऐसे कार्यस्थल किस चीज़ को बढ़ावा देते हैं? तो डिफरेंट तरह के लोग आएँगे कहाँ पे? विविधता के कारण एक ही स्थान पर। तो इस कारण से क्या होगी, वहाँ की प्रोडक्टिविटी जो होगी वो बढ़ जाएगी। क्या हो जाएगी? प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो a diverse work place increase productivity, option number A क्या होगा? करेक्ट होगा। Next question, Tanvi team has many barriers to having a diverse workforce. Tanvi की टीम के पास विविध कार्यबल होने में कई बाधाएँ हैं। इससे हो सकता है, इससे क्या हो सकता है भाई? यानी कि बहुत रुकावट आती है, ठीक ना, barriers to having diverse work place. तो क्या हो जाएगा? स्टेबिलिटी, कन्फ्लिक्ट, पीस या फिर प्रोडक्टिविटी। तो विविधता के कारण क्या हो जाएगा? ये, अ, रुकावट के कारण क्या होगा? कॉन्फ्लिक्ट पैदा होगा। क्या होगा? कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा, विवाद होगा। ऑप्शन नंबर बी क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा। करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? B is the right option. Next question, Meena is not comfortable taking to her colleagues in English, this is an example of. Meena अपने सहकर्मियों से अंग्रेजी में बात करने में सहज नहीं है। यह किस चीज़ का उदाहरण है भाई? Caste barrier, culture barrier, communication barrier या फिर जेंडर बैरियर। तो किसका है? अंग्रेजी बोलने में असहज महसूस करेगी, कम्युनिकेशन बैरियर का। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। किसका है? कम्युनिकेशन बैरियर का, कम्युनिकेशन में रुकावट आ रही है। Next question, The practice of including people with respect and empathy is called, यानी कि सम्मान और सहानुभूति वाले लोगों को शामिल करने की प्रथा को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इंक्लूजन्स, जो सभी इन प्रथाओं को भी क्या कर लेते हैं, एक ही में समाहित कर लेते हैं, क्या कहलाएगा? इंक्लूजन्स कहलाएगा। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। Next question, an inclusive environment is needed for happiness and dash at work. कार्यस्थल पर खुशी और डॉट के लिए एक समावेशी वातावरण आवश्यक है। किस चीज़ के लिए? आइडियाज, ग्रोथ, वेज गैप या फिर स्टेरियोटाइप। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट, हैप्पीनेस एंड ग्रोथ के लिए। An inclusive environment is needed for happiness and growth at the work. Option number क्या हो जाएगा? बी करेक्ट हो जाएगा। Okay, option number B is the right option. क्या हो जाएगा? ग्रोथ के लिए। Next question, inclusive inclusions in a workplace happens when every member of the company gets the same dot at the work. कार्यस्थल में समावेशन तब होता है जब कंपनी के प्रत्येक सदस्य को काम पर समान क्या मिलती है, समान रूप से चांस मिलता है, ठीक ना। क्या मिलता है? चांस मिलता है। ऑप्शन नंबर ए क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा। अवसर, समान अवसर सबको अगर मिलेगा तो क्या होगा? Inclusions in a work place happens when every member of the company get the same chance at work. Option number A क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, the word chairperson need to be used inside of chairman, this is a practice of, यानी कि चेयरमैन के स्थान पर चेयरपर्सन शब्द का प्रयोग किया जाना चाहिए। यह किसका एक एग्जाम्पल हो जाएगा? This is a practice of, यह प्रथा हो जाएगी किस चीज़ की? इंक्लूशंस की, ठीक ना, समानता की क्या हो जाएगी? प्रथा हो जाएगी। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, इंक्लूशन। क्या हो जाएगा? Inclusion, option number D. Next question, Subir wants to celebrate all festival at the work place. Suber सभी त्योहारों को एक कार्यस्थल पर मनाना चाहता है। This show that he is, तो यह किस चीज़ को शो करता है कि वह कैसा व्यक्ति है, कैसा है, इंक्लूसिव पर्सन है। कैसा है, इंक्लूसिव पर्सन है। वो सभी कार्य, सभी त्योहारों को एक ही स्थान पे क्या करना चाहता है, मनाना चाहता है। यानी कि वो क्या है, सभी त्योहारों को इंक्लूज कर दिया, एक ही में समाहित कर दिया। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। Next, is a serious issue that affects an individual's mentals, emotional, physical wellbeing in the work place. एक गंभीर मुद्दा है जो कार्यस्थल में किसी व्यक्ति की मानसिक, भावनात्मक, शारीरिक भलाई को प्रभावित करता है। क्या हो जाएगा वो? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, सेक्सुअल हरासमेंट। क्या हो जाएगा? Sexual harassment is a serious issue. Option number C क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number C. Next question, the Indian government passed the sexual harassment of womens at work place prevention, prohibition and redressal act in 2013। यानी कि जो पोश है, पी ओ एस एच, ये कब एक्ट पास किया गया था? 2013 में। In similar term it is also called, तो इसको और भी क्या कहा जा सकता है, तो इसको और क्या कहा जाता है, अभी हमने बताया पोश, ठीक है, क्या कहता है, पोश। और भारत सरकार ने कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न रोकथाम, निषेध और निवारण अधिनियम 2030 में पारित किया। सरल शब्दों में इसे और भी कहा जाता है, क्या कहा जाता है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, पोश कहा जाता है, ठीक है। प्रिवेंशन ऑफ सेक्सुअल हरासमेंट क्या होता है, prevention of sexual harassment POSH का पूरा नाम होता है। Next question, as per the POSH act any work place that has 10 और मोर मोर एम्प्लॉइज मस्ट कंस्टिट्यूट एन।
यानी पोष अधिनियम के अनुसार कोई भी कार्यस्थल जिसमें 10 या अधिक कर्मचारी हों उसमें का गठन करना होगा। किस चीज़ का? इंटरनल कमेटी का। किसका? इंटरनल कमेटी का, आईसी का। ऑप्शन नंबर ए क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा। इंटरनल कमेटी एक होनी चाहिए जहाँ पर भी, जिस भी कंपनी में या जहाँ पर भी 10 लोग से ज़्यादा मेंबर काम कर रहे हों, ठीक है, तो वहाँ पे एक इंटरनल कमेटी होनी चाहिए। किसके लिए? पोस्ट के लिए, यानी कि, अ, प्रिवेंशन ऑफ सेक्सुअल हरासमेंट, ठीक ना, इसके लिए एक क्या होना चाहिए? अलग से कमेटी होनी चाहिए। Next question, sexual harassment at work place can happen at. तो कार्यस्थल पर यौन पित-, उत्पीड़न, अ, कहाँ कहाँ पर हो सकता है? तो ये ऑफिस में हो सकता है, ऑफिस व्हाट्सअप ग्रुप है उसमें हो सकता है, ऑफिस ऑनलाइन मीटिंग उसमें भी आपके साथ सेक्सुअल हरासमेंट हो सकता है। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। Next question, under POSH a work place is a. तो पोश के अंडर में कौन-कौन से कार्यस्थल आ सकते हैं? Office space, all place visited by the employee for the purpose of work, वे सभी वर्क प्लेस जहाँ पे, अ, एम्प्लॉय जाते हैं वर्क के लिए। Transportation provided by the employer, तो एम्प्लॉयर के लिए, एम्प्लॉयर के द्वारा जो ट्रांसपोर्टेशन प्रोवाइड करा जाता है उसमें भी क्या हो सकता है, अ, अंडर पोस्ट के, पोस्ट के अंडर आता है। नेक्स्ट डी ऑप्शन करा है ऑल ऑफ द एबव, यानी कि डी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ दीज। ये सभी क्या होते हैं? पोस्ट के अंडर आते हैं, ये सभी वर्क प्लेस पोस्ट के अंडर आ जाएँगे। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक क्या है? फाइनेंशियल एंड लीगल लिटरेसी। क्या? Financial and legal literacy. Video पसंद आ रही होगी तो वीडियो को लाइक करना आप लोग। आगे देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, तो फाइनेंशियल एंड लीगल लिटरेसी का पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? Financial literacy is understanding the way money is. Means total मिला के ये है कि फाइनेंशियल लिटरेसी क्या होता है, यानी कि वित्तीय साक्षरता का मतलब क्या है।
तो किस प्रकार की मनी जो है वित्तीय साक्षरता के अंतर्गत आती है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है सेव्ड, बी कह रहा है स्पेंट, सी कह रहा है इन्वेस्टेड। तो ये जितने भी मनी हैं जो आप सेव करते हो, स्पेंड करते हो या फिर इन्वेस्ट करते हो, ये सभी के सभी क्या होता है, फाइनेंशियल लिटरेसी के अंतर्गत आता है। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ देम, इनमें से सभी। Next question, costly things that are not essential for us survival are, ठीक ना। तो जो हमारे सर्वाइवल के लिए एसेंशियल नहीं है, महत्वपूर्ण नहीं है, तो वे कौन से हो जाएंगे? नीड्स, नीड यानी कि आवश्यकता है तो वो पूरा करना ही पड़ेगा। वांट्स, जो हम चाहते हैं वो भी हम क्या करते हैं लाइफ में, जो चाहते हैं आज नहीं तो कल उसको पूरा करना चाहते हैं। लग्जरी, जो लग्जरी लाइफ है वो हमारे अस्तित्व के लिए आवश्यक नहीं है। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, लग्जरी लाइफ नहीं चाहिए। Next question, things that are needed for survival are, जो जीवित रहने के लिए ज़रूरी है वे होते हैं, कौन से होते हैं? वांट्स, नीड, सेविंग या फिर एक्सपेंस। तो क्या होता है? नीड, आवश्यक, ठीक ना। फॉर एग्जांपल आपको भूख लगी है तो उस टाइम पे आपको रोटी की आवश्यकता है, ठीक है। किसकी आवश्यकता है? रोटी की आवश्यकता है, और वो क्या है, जीने के लिए आवश्यक है, ठीक ना। तो बी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नीड हमारी क्या होनी चाहिए, पूरी होनी चाहिए। Next, Sunita earns ten thousand every month. Sunita क्या है, दस हज़ार प्रत्येक महीने कमाती है। She keeps two thousand aside, वह, वह दो हज़ार अलग रखती है, ठीक ना। She will use this money in case, तो वह इस मनी का प्रयोग किस केस में करेगी, पार्टी में, बिल्स में, ट्रैवल में या फिर इमरजेंसी में। तो किस में प्रयोग करेगी, इमरजेंसी में, ठीक ना। आपातकाल में वो क्या करेगी, जो ये टू थाउजेंड प्रत्येक मंथ बचा कर रख रही है उसका प्रयोग कब करेगी, इमरजेंसी में, आपात में। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, इमरजेंसी में उसका प्रयोग करेगी। Next question, Gopi spend his salary on movies. Okay, Gopi spend his salary on movies, groceries, house rent and clothes. Where can he reduce his expense to save some money? Gopi अपने पैसे को कहाँ कहाँ खर्च करता है? मूवी में, ग्रोसरी में, हाउस रेंट देने में और क्लॉथ्स खरीदने में। तो कहाँ पे वो अपने पैसे को रिड्यूस कर सकता है, कम कर सकता है, कुछ पैसे जहाँ से बचा सके। तो कहाँ पे कम कर सकता है? पहला ही देखो क्या कर रहा है, मूवीज़ देख रहा है। तो मूवीज़ को अगर वो कम देखना कम कर दे तो क्या होगा, पैसे वहाँ से बच जाएँगे। या फिर, अ, वो कहीं जा कर के हॉल वगैरह में देखता है मूवी, तो हॉल में ना देख करके मोबाइल पे देख ले, है ना, तो उससे भी क्या हो जाएगा, उसके पैसे बचेंगे। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बाकी क्लॉथ चाहिए ही चाहिए, नीड होता है, हाउस रेंट देना ही पड़ेगा, ग्रोसरी यानी कि, अ, जो आप सामान लाते हो घर का वो भी क्या होगा, खरीदना ही खरीदना पड़ेगा। तो कहाँ से बचा सकता है, मूवीज से वो क्या कर सकता है, अपने पैसे को बचा सकता है। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। Next question, all financial activity can be done through a, तो सभी वित्तीय गतिविधियाँ किसके माध्यम से की जाती हैं, बैंक के थ्रू करी जाती है, ठीक ना। स्कूल, कॉलेज और वर्क प्लेस के थ्रू नहीं होता, किसके थ्रू होता है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, बैंक के थ्रू करी जाती है। Next question, institutions licensed by the government to keep money safe, धन को सुरक्षित रखने के लिए सरकार द्वारा लाइसेंस प्राप्त किया, किया गया है किस स्थान को, तो वो किया गया है बैंक को, ठीक ना। बैंक ही क्या है, और सरकार द्वारा उसको सुरक्षा प्रदान करी गई है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, बैंक को, ठीक ना, जो आपके मनी को सुरक्षित रखता है। Okay, next question, when a person deposit a fixed sum of money every month it is a dash account. जब कोई व्यक्ति हर महीने एक निश्चित राशि जमा करता है तो यह किस प्रकार का खाता होता है? सेविंग अकाउंट। तो सेविंग अकाउंट में आप जब मन चाहे आप जमा कर सकते हो, आपका जितना भी पैसा बचा आप ले जा कर के सेविंग अकाउंट में जमा कर देते हो। करंट अकाउंट भी जस्ट सेविंग अकाउंट की तरह होता है। फिक्स्ड डिपॉजिट एफडी, एक बार फिक्स कर दिया, एक पैसा अमाउंट लगा दिया, वो क्या हो गया, फिक्स्ड डिपॉजिट हो गया। रिकरिंग डिपॉजिट जो है ये क्या होता है, आपको फिक्स पर मंथ उतने रुपए जमा करने होते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ओके, क्या हो जाएगा, रिक्यूरिंग डिपॉजिट। क्या हो जाएगा, recurring deposit. Option number A is the correct option. Next question, Arya has joined a new company, Arya एक नई कंपनी में शामिल हुआ है या ज्वाइन किया है। They want him to open dash account so that they can credit his salary. वह चाहता है कि एक अकाउंट खोलना चाहता है, ठीक है, जिससे वे उसका वेतन जमा कर सके, जिसमें वो क्या कर सके, अपना वेतन जमा कर सके। तो वो किस प्रकार का होगा अकाउंट? दे वांट, नया कंपनी ज्वाइन करा है और they want him to open a account so that they can credit his salary, जिसमें वो क्या कर सके, अपनी सैलरी को क्रेडिट, क्रेडिट कर सके। तो क्या हो जाएगा? Salary account. Option number C क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, सैलरी अकाउंट। ओके, सैलरी के लिए क्या खोलेगा? सैलरी अकाउंट खोलेगा। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। Next question, Avinash need to know about his last month transaction, how can he get these details. यानी कि लास्ट मंथ में उतना किस, उसने कितना ट्रांजैक्शन किया, इसकी जानकारी वह जानना चाहता है। तो वह कैसे ये चीज़ें जान सकता है? तो उसे यह पता चलेगा किसके थ्रू? पासबुक के थ्रू। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। किसके थ्रू पता चलेगा? ऑप्शन ए के थ्रू, पासबुक के थ्रू, ठीक ना। पासबुक में वो सारा विवरण देख सकता है कि लास्ट मंथ में उसने कितना ट्रांजैक्शन किया, ठीक ना। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। Next question, online banking is also called. Online banking को और भी क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है नेट बैंकिंग, ठीक ना। ऑप्शन नंबर ए के, सी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, नेट बैंकिंग। क्या कहते हैं? Net banking. Next question, financial transaction can happen in. तो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन कहाँ पे हो सकता है? Loan, digital transaction, cash coupon या digital transaction. Option number B क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, या फिर डी भी लगा सकते हो क्योंकि ये सेम दिए हुए हैं, ठीक ना। तो ऑप्शन नंबर बी या फिर डी, इनमें से कोई भी आप लगा सकते हो। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि पहले जो आएगा पहले ही हम क्वेश्चन, पहले वाले आंसर को प्रायोरिटी देंगे। तो बी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। डिजिटल ट्रांजैक्शन क्या हो जाएगा? डिजिटल ट्रांजैक्शन करेक्ट है। Next question, Disha wants to pay money to the her loan account, how can she do it without going the bank. Disha अपने लोन अकाउंट में पैसे चुकाना चाहती है, वह बैंक जाए बिना ये कैसे कर सकती है? किसके थ्रू करेगी भाई? बैंक में जाना भी ना पड़े और काम भी हो जाए तो क्या करेगी? ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर देगी। क्या कर देगी? ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर देगी। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। कैसे? ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के थ्रू वो बिना बैंक में जाए हुए पैसे को जमा कर सकती है। Next question, Indu booked her railway ticket from the website. अच्छा, रेलवे टिकट किस वेबसाइट से बुक करी जाती है, उस वेबसाइट का नाम आप कमेंट बॉक्स में लिख कर बताओगे हमें। क्वेश्चन देखते हैं। Indu booked her railway ticket from the website and paid using online banking. Indu ने और रेलवे वेबसाइट से क्या की, टिकट को बुक करी और उसका पैसा ऑनलाइन बैंकिंग के थ्रू भुगतान किया। What type of transaction is it, तो यह किस प्रकार का ट्रांजैक्शन होगा? कैश पेमेंट होगा, डिजिटल ट्रांजैक्शन होगा, अमाउंट होगा या फिर क्रेडिट होगा। तो यह किस प्रकार का ट्रांजैक्शन हो जाएगा? यह लेन देन हो जाएगा digital transaction. Option number B correct हो जाएगा। आपको क्या बताना है? आपको बताना है कि रेलवे का टिकट किस वेबसाइट के थ्रू बुक करी जाती है। ठीक है, next question, Ravi went out shopping. Ravi खरीदारी करने निकला, but he forget to carry his wallet, लेकिन वह अपने वैलेट को लेना भूल गया। How can he pay for his bill, तो वह अपना बिल किस प्रकार से पेमेंट करेगा, किस प्रकार से कर देगा? डिजिटल वैलेट के थ्रू। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। किसके थ्रू कर देगा? डिजिटल वैलेट के थ्रू। डिजिटल वैलेट कहाँ पे होता है? आपके मोबाइल फ़ोन में। ठीक है, तो वहाँ से वो क्या कर सकता है? अपने बिल को पे कर सकता है। ऑप्शन नंबर ए क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा। Next question, net banking is done on a computer through a. तो क्वेश्चन को अच्छे से समझ लेना कि नेट बैंकिंग कंप्यूटर पर किसके माध्यम से की जा सकती है।
अगर फ़ोन की बात होती, फ़ोन पे होता तो किसके थ्रू? एप्लीकेशंस के थ्रू करते। बट कहाँ पे की जा रही है? कंप्यूटर पर आप किसके थ्रू कर सकते हो? किसके through? Option number D correct हो जाएगा, वेबसाइट के थ्रू। किसके थ्रू करोगे? वेबसाइट के थ्रू। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। Next question, on smartphone we can do mobile banking through. अभी हमने बताया था ना कि स्मार्टफोन पर हम किसके माध्यम से मोबाइल बैंकिंग कर सकते हैं? एप्लीकेशंस के माध्यम से। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, मोबाइल ऐप के द्वारा। किसके द्वारा? मोबाइल ऐप के द्वारा। Next question, we can use net banking for, तो हम नेट बैंकिंग का प्रयोग किसके लिए कर सकते हैं? Checking statement, transfer funds, pay bills या फिर डी ऑल ऑफ देम। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। हम नेट बैंकिंग के थ्रू क्या कर सकते हैं? Checking statement, transfer fund, pay bills. Option number D क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, all of them. Correct option D, D is the right option, all of them. Next question, Janu logged into her bank using her friend's laptop. ठीक ना, यानी कि जानू ने क्या किया, अपने दोस्त के लैपटॉप का प्रयोग करके अपने बैंक, बैंक अकाउंट को लॉगिन किया। What should she do to the website, तो उसे वेबसाइट के साथ क्या करना चाहिए? क्या करना चाहिए भाई? लॉगिन की है तो फिर logged in, log out, leave the page या फिर कीप लॉग्ड इन। लॉग इन किया तो लॉग इन कर दिया, तो अब क्या करना है उसे? What should she do the to the website, तो वेबसाइट पर उसे क्या करना चाहिए? वेबसाइट को लॉग इन करने के बाद keep log in and then क्या कर देगी वो? लॉग आउट करेगी। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी करेक्ट हो जाएगा, लॉग आउट कर देगी। ठीक ना, लॉग इन करने के बाद फिर क्या करेगी? लॉग आउट करेगी। ओके, ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, लॉग आउट। ओके, एक बार फिर से समझ लेते हैं। जानू ने अपने दोस्त के लैपटॉप का उपयोग करके अपने बैंक में लॉगिन किया, उसके बाद वेबसाइट के साथ क्या करना चाहिए? वेबसाइट के साथ क्या करना चाहिए? वेबसाइट को फिर से लॉग आउट कर देना चाहिए। आपका काम हो गया, उसके बाद से लॉग आउट कर दो। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। Next question, Pragati downloaded the bank app on her mobile. Pragati ने अपने मोबाइल पर बैंक ऐप को डाउनलोड किया। Should not share, she should not share, तो उसे शेयर नहीं करना चाहिए विथ एनीवन, किसी के साथ में। तो किस चीज़ को उसे किसी के साथ में शेयर नहीं करना चाहिए? ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी करेक्ट हो जाएगा। पासवर्ड, एम पिन और ओटीपी, ये तीनों चीज़ें किसी के भी साथ में शेयर नहीं करना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। ओके, यदि आप अपने बैंक में, बैंक के लिए आप कोई ऐप डाउनलोड कर रहे हो तो आप उसके लिए जो एम पासवर्ड हो गया या फिर एम पिन हो गया या फिर ओटीपी हो गया, ये किसी के साथ में शेयर नहीं करना चाहिए। तो डी क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। Next question, mobile oh sorry online payment app used on mobile device is. तो निम्न में से ये कहना चाह रहा है कि निम्न में से आप किसका प्रयोग online payment app used on mobile device, mobile device पर उपयोग किया जाने वाला ऑनलाइन भुगतान ऐप कौन सा है? निम्न में से मोबाइल डिवाइस पर उपयोग किया जाने वाला ऑनलाइन भुगतान ऐप कौन है? तो कौन सा हो जाएगा भाई? Digital wallets, credit app, deposit, क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, डिजिटल वैलेट। डिजिटल वैलेट के द्वारा हम क्या करते हैं? ऑनलाइन भुगतान करते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। Next question, which among these is not a digital wallet. निम्न में से कौन सा डिजिटल वॉलेट नहीं है? तो कौन सा नहीं है? गूगल पे हो गया, पेटीएम हो गया, भीम यूपीआई हो गया और इंटरनेट एक्सप्लोरर हो गया। तो जो इंटरनेट एक्सप्लोरर है ये आपका डिजिटल वॉलेट नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, इंटरनेट एक्सप्लोरर, ठीक ना। ये क्या है? एक सर्च इंजन है, ठीक ना। तो इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या नहीं होगा? यह डिजिटल वॉलेट नहीं है, ठीक ना। बाकी भीम यूपीआई हो गया, पेटीएम हो गया और गूगल पे हो गया, ये सब क्या है? डिजिटल वॉलेट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्या कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन? A square black and white code that can be scanned with the camera is a. तो कैमरा के द्वारा जो कैमरे के द्वारा मोबाइल का जो कैमरा होता है उसके द्वारा जो हम स्कैन करते हैं जो क्या होता है? स्क्वायर होता है और उसमें ब्लैक और वाइट से कोड बने होते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं? क्यू आर कोड कहते हैं। क्या कहते हैं? क्यू आर कोड कहा जाता है। उसको क्या कहा जाता है? Q R code. Option number A क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा।
Next, on a bank holiday which of these method can not be used by Sahab for money transfer. Bank अवकाश के दिन साहब धन हस्तांतरण के लिए इनमें से किस विधि का उपयोग नहीं कर सकते? तो जिस दिन बैंक बंद होता है, ठीक है, हॉलीडे होता है, उस दिन बैंक डिपॉजिट नहीं हो सकता। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। भीम ऐप से आप कभी भी कर सकते हो, गूगल से और मनी ट्रांसफ़र ये कभी भी आप कर सकते हो, लेकिन बैंक डिपॉजिट तो है जिस दिन बैंक खुला रहेगा उसी दिन होगा, बाकी दिन नहीं हो सकता। Next question, Sam opened a new shop. Sam एक नया दुकान खोला। Which of these method can he use to receive payment? तो निम्न में से वह किस विधि का प्रयोग पेमेंट को रिसीव करने के लिए करेगा इनटू हिज अकाउंट, अपने अकाउंट में किसका प्रयोग करेगा भाई? तो आपने देखा होगा आमतौर पे दुकानों के सामने क्या लगा रहता है, एक क्यूआर कोड स्कैनर लगा रहता है, जिसको आप मोबाइल से स्कैन करके पेमेंट कर सकते हो। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, क्यूआर कोड उसे लगाना पड़ेगा जिससे ग्राहक स्कैन करके डायरेक्ट उसके अकाउंट में पेमेंट कर सकें। ओके, तो क्या होना चाहिए उसके लिए, QR code. Next question, regular payment made by the employer to the employee is. तो नियोक्ता द्वारा कर्मचारी को किया जाने वाला नियमित भुगतान क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? नियमित जो भुगतान किया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं? सैलरी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सैलरी बोलते हैं। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, सैलरी बोलते हैं। Okay, next question, deduction should be paid from the, कटौती का भुगतान किससे किया जाना चाहिए? किससे किया जाना चाहिए? तो ग्रॉसरी सैलरी जो होती है, आप ग्रॉस सैलरी, उससे आप क्या करते हो? डिडक्शंस का पेमेंट करते हो, यानी कि कटौती का भुगतान करते हो। किससे किया जाता है? ग्रॉस सैलरी पे, ठीक ना। आगे, the government collect from the citizens, सरकार नागरिकों से, नागरिकों से वसूलती है। क्या वसूलती है? टैक्स वसूलती है। क्या वसूलती है? टैक्स। ऑप्शन नंबर बी क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा, टैक्स वसूला जाता है। किससे? पब्लिक से, सिटीजन से। Okay, next question.
Kartik has joined a new company, Kartik ने एक नई कंपनी ज्वाइन करा। His salary is 3 lakh, उसकी सैलरी 3 लाख है per year, per year. This is, this is his salary, तो यह उनका वेतन है। किस टाइप का वेतन हो जाएगा? बेसिक, नेट, ग्रॉस या अप्रोक्सीमेट। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ग्रॉस सैलरी। क्या हो जाएगा? This is his gross salary, option number D correct हो जाएगा। Next question, Siemens company calculated the income tax and paid on behalf of him, this is called. यानी साइमन की कंपनी ने आयकर की गणना की और उसकी ओर से भुगतान किया, यह कहा जाता है। क्या कहा जाता है? टीडीएस। क्या कहा जाता है? TDS. Okay, option number C correct हो जाएगा। क्या कहा जाएगा? TDS. Correct option, option number C. Next question, the amount put aside without being spent is, यानी खर्च किए बिना अलग रखी गई राशि क्या कहलाती है? क्या कहलाती है भाई? वो कहलाती है सेविंग, ठीक ना। बिना खर्च किए गए, अ, अलग रखी गई राशि क्या कहलाती है? सेविंग कहलाती है। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। Next, money put aside for big expense many years from now is saving. अब से कई साल बाद एक बड़े खर्च के लिए अलग रखा गया पैसा क्या कहलाता है? लॉन्ग टर्म बचत। क्या कहलाता है? लॉन्ग टर्म बचत कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, long term saving. Okay, next question, which among these is not good saving habit. इनमें से कौन सी बचत की अच्छी आदत नहीं है? तो आपका जो शॉपिंग ऑन वेबसाइट है ये बचत का अच्छा, अ, आदत नहीं है, ठीक ना, हैबिट नहीं है। शॉपिंग ऑन वेबसाइट, वेबसाइट पे शॉपिंग करना ये अच्छी आदत नहीं है। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा।
बाकी देख लेते हैं ऑप्शन क्या करें। ट्रैकिंग योर एक्सपेंस, यानी अपने खर्च को ट्रैक करना, सही बात है। क्लियरिंग गोल्स, गोल्स को क्लियर रखना। सेविंग मनी इन बैंक, बैंकों में मनी को सेव रखना, ये सब क्या है, अच्छी बात है। लेकिन जो इस, अ, शॉपिंग ऑन वेबसाइट है ये बुरी चीज़ है। Next question, Rajesh wants to save six thousand year every year for his old age, how much should he save every month. Rajesh प्रत्येक ईयर छः हज़ार अपने बुढ़ापे के लिए इकट्ठा करना चाहता है। How much should he save every month, तो वह उसे कितना करना पड़ेगा, उसे हर महीने कितने रुपए सेव करने पड़ेंगे। तो प्रत्येक ईयर क्या कह रहा है, प्रत्येक ईयर कितना कर रहा है भाई, प्रत्येक ईयर कर रहा है, अ, सिक्स थाउजेंड, ओके, और सिक्स थाउजेंड, अ, प्रत्येक ईयर, तो वन ईयर में कितने मंथ होते हैं, महीने की बात कर रहा है, एक महीने में कितना होगा, तो ट्वेल्व मंथ होते हैं, और इसको कर दो, डिवाइड कर दो इससे, तो क्या हो जाएगा, ट्वेल्व फाइव जा कितना होता है, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, ओके, कट जाएगा और बचा डबल जीरो डबल जीरो, तो ऑप्शन क्या आ जाएगा, फाइव हंड्रेड। तो प्रत्येक मंथ उसे कितने जमा करना पड़ेगा, कितना बचत करना पड़ेगा, पाँच सौ रुपये बचत करना पड़ेगा। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, B is the right option. पाँच सौ रुपये उसे प्रत्येक महीने जमा करने होंगे। Next question, Abhi wants to teach his ten year old daughter to save money from the pocket money she receive, which option is best. अभी अपनी दस साल की बेटी को पॉकेट मनी से पैसे बचाना सिखाना चाहता है, कौन सा विकल्प सबसे अच्छा होगा? तो पॉकेट मनी से आप अपना पैसा क्या करते हो, बचा रहे हो, तो बचाने के लिए क्या करोगे, एक बैंक आपको बनाना पड़ेगा, और वो बैंक क्या होगा, बहुत छोटा होता है, जो हम बचपन में बनाते थे, जिसको हमारे यहाँ बोलते हैं गुल्लक। ओके, क्या बोलते हैं, गुल्लक बोलते हैं। उसी को हम क्या कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, पिगी बैंक। क्या बोलते हैं, पिगी बैंक। ओके, तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। पिगी बैंक में हम क्या करते हैं, अपने पॉकेट मनी से कुछ पैसे बचाकर इकट्ठा करते हैं। करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number C. Next question, money borrowed from bank और अ पर्सन इज, यानी कि बैंक या किसी व्यक्ति से उधार लिया गया धन क्या कहलाता है, क्या कहलाता है? लोन कहलाता है, ठीक ना। क्या कहलाता है? लोन कहलाता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। Next question, the loan can be repaid in, ऋण को में चुकाया जा सकता है, किसमें? स्मॉल अमाउंट के रूप में रीपेड किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए करेक्ट हो जाएगा। कैसे किया जा सकता है? छोटे छोटे अमाउंट करके उसको रीपेड किया जा सकता है, चुकाया जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर बी ए क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Small amount. Next question, the price we pay for borrowing money is, यानी पैसा उधार लेने के लिए हम जो कीमत अदा करते हैं वह क्या कहलाता है? वह क्या कहलाता है? इंटरेस्ट कहलाता है। क्या कहलाता है? इंटरेस्ट कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। Next, Rita wants to complete her higher education from a good university. Rita अपनी उच्च शिक्षा किसी अच्छे विश्वविद्यालय से पूरी करना चाहती है। Which loan should she apply for, उसे किस लोन के लिए आवेदन करना चाहिए? Home loan, personal loan, education loan या फिर ऑटो लोन। तो वो शिक्षा के लिए वह लोन लेना चाह रही है, तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, एजुकेशन लोन। क्या बोलेगी? एजुकेशन लोन लेगी। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। Next question, Priya's mother had to undergone an expensive surgery. She was able to pay for it through her. यानी प्रिया की माँ को एक महंगी सर्जरी, सर्जरी करानी पड़ी, ठीक ना। सर्जरी कहाँ पे होगा? अस्पताल में होगा। वह इसके लिए अपने किसके माध्यम से भुगतान करने में सक्षम थी? तो वह किसके माध्यम से भुगतान कर पाई होगी? निम्न में से बताओ। Life insurance, vehicle insurance, home insurance या फिर मेडिकल इंश्योरेंस। तो किसके द्वारा करेगी? मेडिकल इंश्योरेंस जो मिला होगा उसी के द्वारा ये भुगतान करने में सक्षम होगी। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। किसके द्वारा? मेडिकल इंश्योरेंस के द्वारा। Next question, knowledge and awareness of law is called. कानून के ज्ञान और जागरूकता को कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? लीगल लिटरेसी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। क्या कहते हैं? लीगल लिटरेसी। क्या बोलते हैं? लीगल लिटरेसी बोलते हैं। किसको? Knowledge and awareness of law is called legal literacy. Option number B क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा। Next question, R T I means, R T I का मतलब क्या होता है? तो आर टी आई का मीन्स क्या होता है? राइट टू इंफॉर्मेशन। क्या होता है? Right to information. Option number D क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा। आर टी आई का पूरा नाम क्या होता है या फिर आर टी आई का मतलब क्या होता है? Right to information. Next, online portal set up by the government to make any government related complaints is. सरकार से संबंधित किसी भी शिकायत के लिए सरकार द्वारा स्थापित ऑनलाइन पोर्टल है, तो कौन सा वो पोर्टल है? पब्लिक ग्रीवेंस पोर्टल। क्या हो जाएगा? पब्लिक ग्रीवेंस पोर्टल। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, पब्लिक ग्रीवेंस पोर्टल, जो पब्लिक के लिए बनाया गया है, लोगों के लिए बनाया गया है। Sudha just delivered a baby. Sudha ने अभी अभी एक बच्चे को जन्म दिया। For how can she take a maternity leave entitled to her as an employee. Sudha ने अभी अभी एक बच्चे को जन्म दिया है, वह एक कर्मचारी के रूप में अपने हक का मातृत्व अवकाश कैसे लेगी? तो अवकाश कैसे लेगी? 26 वीक का अवकाश ले सकती है। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, 26 week. Next question, Paul just got hired and receive his employment letter. He is suppose to read it carefully and sign as it is. Paul को अभी-अभी नौकरी मिली है और उसे अपना रोजगार पत्र प्राप्त हुआ है। उसे इसे ध्यान से पढ़ना होगा और हस्ताक्षर करना होगा, क्योंकि यह एक है, क्या है? एक लीगल बाइंडिंग डॉक्यूमेंट्स है। क्या है? लीगल बाइंडिंग डॉक्यूमेंट्स है। इसकी वजह से उसको केयरली क्या करना पड़ेगा, उसे ध्यान से पढ़ करके सिग्नेचर करना होगा। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। तो ये आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन था, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को क्लास पसंद आई होगी। पसंद आई है तो क्लास को लाइक करना है, और जो लोग भी चैनल पे नए हैं वो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, है ना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।